हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको til patti बनाने बताने जा रही हूँ जो कि एकदम झटपट बन जाता है और इस विंटर सीजन में तिल की पट्टी खाना बहुत फ़ायदेमंद होता है और इसे बनाना तो बहुत आसान होता है। तो देख सकते हैं कितना अच्छा बना हुआ है और इसे आप आसानी से ऐसे तोड़ सकते हैं। इसे बच्चे बड़े सभी बहुत पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी लगता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं एक कढ़ाई को गर्म करने रख दी हूँ और इसमें हम एक कप तिल डाल देंगे। तो तिल को हमको हल्का रोस्ट करना है। यहाँ पर सफ़ेद तिल से बना रही हूँ क्योंकि सफ़ेद तिल का ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसे हल्का सा रोस्ट करने के बाद इसे हम अलग कर लेंगे एक बर्तन में। और उसके बाद इसी कढ़ाई में हम चाशनी बनाएंगे। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक चम्मच के करीब यहाँ पर घी डाल देती हूँ, देसी घी। और घी गर्म होने पर हम यहाँ पर शक्कर डाल देंगे। तो यहाँ पर एक ती, एक कप तिल लिया था मैंने, तो एक कप यहाँ पर मैं शक्कर ले रही हूँ। और इसे हम पानी वगैरह हमें नहीं डालना है, बस इसे हमें ऐसे ही भूनते रहना है। धीरे धीरे शक्कर जो है वो पिघल जाएगा। थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है पिघलने में, पर ये जल्द पिघल जाएगा क्योंकि पानी आपको बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। तो बस इसे ऐसे ही चम्मच से आप चलाते जाइए और ध्यान रहे कि नीचे शक्कर जले नहीं, इसलिए इसे चम्मच आपको चलाते रहना है। तो थोड़ा देर बाद देखिए इस टाइप से हो जाएगा, एकदम सूखे सूखे जैसा। उसके बाद धीरे धीरे ये पिघलना शुरू होगा। और तब तक हम यहाँ पर साफ़ को कहीं पर भी जहाँ पर जैसे हो सके तो किचन पाटा को साफ़ करके उसी में ही आप घी ग्रीस करके रख लीजिए, क्योंकि हमें फटाफट से उसे यहीं पर पट्टी बनाना रहेगा। और एक बेलन को भी आप घी से ग्रीस कर लीजिए। अब देखिए पिघल चुका है हमारा जो शक्कर है, और उसे अच्छे से और घुलने दीजिए। तो देखिए एकदम अच्छे से घुल गया है शक्कर जो है। जब शक्कर अच्छे से घुल जाएगा तो फिर आप भुना हुआ जो तिल है और ये इलायची पाउडर मैं डाल दी हूँ यहाँ पर, और भुना हुआ तिल है उसे डाल दीजिए और जल्दी जल्दी से मिक्स करिए क्योंकि एकदम जल्दी से जम जाता है। और जल्दी से मिक्स करके गैस को बंद कर दीजिए और तुरंत इसे हम जहाँ पर ग्रीस करके रखे थे वहाँ पर इसे पलट दीजिए। इसीलिए आपको पहले से ग्रीस करके रखना है क्योंकि ये जो काम है फटाफट से करना है, वरना जम जाता है बहुत जल्दी से। और बेलन जो हमने रखा था ग्रीस करके घी से, उससे आप इसे बेल लीजिए। तो देखिए कितने आसानी से बेल लेते हैं, पतला परत इसे बेलिए। और किचन पाटा जो होता है बहुत अच्छा बनता है बनाने के लिए। और उसके बाद यहाँ पर चाकू से ऐसे निशान लगा लीजिए क्योंकि सूखने के बाद इसे हम पीस पीस हमें तोड़ना रहेगा इसलिए।
अब तुरंत ये सूख जाता है, दो मिनट में ही आपको आप देखेंगे सूख कर तैयार हो जाएगा। तो देखिए ये कितने अच्छे से उठ जाता है जब ये पूरा सूख गया है, पूरी तरह से ये सूख गया है। अब इसे आप हम जो निशान लगा के रखे थे वहाँ से हम इसे तोड़ लेते हैं। तो देखिए कितने अच्छे आसानी से टूट जाता है और एकदम क्रिस्पी क्रंची बना हुआ है। तो आप फटाफट से इसे बना सकते हैं और आपको जब भी मीठा खाने का मन करे आप एक पीस खा सकते हैं। और सर्दियों में तो इसे खाना ही चाहिए। तो सर्दियों के लिए बहुत अच्छा तिल का पट्टी बन के तैयार है। मार्केट में आप जाते हैं तो बहुत ज़्यादा दामों में मिलता है, तो आप घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। तो ये था आज का मेरा छोटा सा वीडियो। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।